चलिया ये फिल्म निर्देशक मनमोहन देसाई के करियर की पहली सफल फिल्म थी हेमा की सफलताओं का सफल क्या बहुत आसान रहा है ये इस हुसन की मलिका को भी थोड़ा बहुत संघर्श करना पड़ा कुछ फिल्में कहानी की वजह से हिट होती हैं तो कुछ स्क्रीन प्ले की वजह से कुछ स्टार्ज की वजह से तो कुछ गीत संघीत की वजह से तीडेवी का स्टारडम शिखर पर था और अब बारी थी अनिल कपूर की नाइका बनने की 1966 में ही वेजनती माला और जुबली कुमार राजिंद कुमार की फिल्म आई सूरज आज सितारों का सफर में बस इतना ही अब सोनल को दीजिए इजाज़त नमस्कार मैं सोनल दहिया एक बार फिर हाजिर हूँ किस्से कहानिया और रागनिया के इस सुहाने सफर में आप सब की हमराही बनने के लिए अब हंस कहते हैं कि हमें आपके यहां रहते हुए बारह साल हो गए है यानवती की बातने सुनकर राजा नारायन सिंग गुस्से में कहता है कि मैं तुम्हारी सूरत भी नहीं देखना चाहता मैं भी सजती तेरे द्वारे महंदी कुम-कुम रोली में खुशियों से आंचल भर जाता जब जाती मैं डोली में जर्म से पहले क्यों मरवाया यही पूछने आई हूं किताब एक तरीके से खुलासा है लेकिन किताब में बहुत से रहस्य अभी रहस्य वाकिं है आप सही कह रही है जादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिखाई जा रही विश्विद्याले की वेबसाइट और ESIC की वेबसाइट पर लोग इन कर सकते हैं पोर्ट्स पर हम देख रहे हैं कि रेड और पेरेट कलर के इस्तिमाल को जादा ही हो रहा है आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं सोनल दहिया हमारी स्खास पेशकर्ष एवन होली और हमारे साथ गाउं की एकताई इस वक्त मौझूद हैं उनसे जानते हैं कि पहले की तीज में और अब की तीज में वो क्या फर्क देखती हैं प्रदेश में नई खेलनेती से खेलों को एक नई दिशा मेली है जिसने खेलों में अक्षेत्रिय भेदभाव को मिटाते हुए निश्पक्ष प्रतियोगिता का यूग शुरू किया है सहकारिता के अपने कुछ सिध्धान्थ होते हैं और ये सिध्धान्थ ही इन समीतियों के मार्ग दर्शक बनकर इन्हें मंजिल की तरफ ले जाते हैं आईए अब नजर डालते हैं गव समवर्धन के इस अधिनियम के उन महतुपूर्ण बिंदूओं पर जिन पर प्रदेश सरकार खास्तोर से काम करें यहां के खानपान के लिए कहावत भी है देशा में देश हर्याना जित दूद दही का खान हर्याना की संस्कृती सही मायनों में कुछ्टी और पहलवानों की संस्कृती है तब ही तो यहां के गावों के बारे में कहा जाता है फिल्म मेरे महबूब में जिस तरह साधना को पेश किया गया है वो आज तक एक मिसाल व्यूटी, सुन्दर्ता, खुबसूरती और भी बहुत से शब्द हैं इस शेणी में गूंजते हैं तेरे नगमों से अमीरों के महबूब जोपड़ों में भी गरीबों के तेरी आवाज है और अपनी मौसीकी पर सब को फक्र पोता है मगर मेरे साथ ही आज मौसीकी को तुझ पर नाज है